एक कछुआ टाइप है।
कछुआ टाइप है, कच्छू जैसे होते हैं इसके।
कछुआ देखो।
हाँ, ये जिमीकंद है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है ये।
ठीक है। swag media देखने वाले सारे दर्शकों ने ajay gill kurar के और राम राम। देश भर के वैज्ञानिक आंख बाहर आ गई है, देश भर के वैज्ञानिक आ गई और सिर को ऊपर हाथ टेक लिया, न्यू तेरी का न्यू बियोस का न्यू का हरियाणा वाले हमने फैल करके छोड़ा, हमें किसी भी फैल को नहीं होते। लेकिन हरियाणा एक ऐसी धरती है, हरियाणा एक ऐसी पवित्र भूमि है, आपने फैल बना के छोड़ा ही डर बैठ गया देश दुनिया भर के वैज्ञानिक आ गए। क्या था बैठे है, सारी सारी बात बताऊंगा। कैमरा मैन तो मेरा कोठी दिखा दे भाई। भाई ये उरा बहुत बड़ी बड़ी कोठी है, इस टाइम मैं कुरुक्षेत्र में मौजूद हूँ, आप देख सको हो। ए आजा भाई, दिखा दिखा दे। अरे कर ये दिखा, ये इंता ये दिखा, ये कर भाई, ये अमरूद को नहीं, ये नींबू है। मैं अपना बता देता हूँ, चंबा मान जोगे।
एक मिनट में दिखाता हूँ।
राम राम ताऊ भाई,
राम राम जी, राम राम।
मैं इस टाइम रणधीर सिंह श्योकंद के किचन गार्डन में मौजूद हूँ। पाँच पाँच फुट की गिया है, पाँच पाँच किलो की अरबी और बेरनी के क्या है।
छः छः पाँच से छः फुट की गिया, पाँच से छः फुट तक की गिया है।
अच्छा जी, हाँ जी,
और ये आपके सामने जिस पेड़ में खड़े हैं आप देखो, ये नींबू है, अमरूद नहीं है ये।
हाँ।
और इसमें एक एक किलो, डेढ़ डेढ़ किलो के गुच्छे लगते हैं।
हाँ, ठीक है,
इसमें से तोड़ दिए, यहाँ सड़क के किनारे है, यहाँ तोड़ के ले जाते हैं।
हाँ दिखा भाई, हाँ।
और आपने एक गुच्छा दिखाता हूँ मैं आपको, एक गुच्छा दिखाता हूँ।
हाँ।
ये देखो आप, इस गुच्छे में आठ दस हैं और इसमें डेढ़ किलो से कम नहीं है ये नींबू।
ठीक है, हाँ।
और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है।
ठीक है जी,
ये सारा का सारा जो चीज़ यहाँ पर लगी है टोटल की टोटल ऑर्गेनिक है।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
और इसका राज बताऊँ मैं आपने, इस नींबू का, इस नींबू का राज ये है कि इसके ऊपर एक तो मैं हर रोज़ पानी छिड़कता हूँ, इस पे रेता नहीं रहने देता।
हाँ। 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 ठीक है,
जिस फलदार पे पौधे पे रेता रह गया तो पौधा मरेगा, वो पौधा विकास नहीं करेगा।
मरेगा, ठीक है बात है,
जैसे हम बच्चे को नहीं नहलाएंगे तो बच्चा विकास नहीं करेगा।
हाँ हाँ,
तो इस पर हर रोज़ मैं पानी मारता हूँ और इस पर बारह महीने इस पर पक भी रहे नींबू, इस पर इतने बड़े भी नींबू हैं और इस पे छोटे छोटे नींबू भी हैं और इस पे फूल भी है।
हम्म हम्म, ठीक है, ठीक है, फूल।
बारह महीने रहता है इस पे फल जी, इससे मुकता नहीं।
अच्छा, एक नींबू का वजन के कुछ कैश काम है?
एक नींबू का वजन पचास ग्राम से लेके दो सौ ढाई सौ ग्राम तक हो जाता है इसका जी।
वाह जी वाह, क्या बात है।
हाँ जी।
आप देख सको भाई, कैमरामैन तो हुए करा उरना आजा भाई, ए उरना आजा भाई, आगे ना आजा कर, ए आड़ा आजा। ई कैमरामैन तक हुआ, कैमरा चुगुर दो मैं देगा। <laughs> ए दिखा दे भाई, प्रॉपर तरीका दिखा दे, सारा सौ, सारा सौदा देख ले भाई, क्या क्या फुट की तो रखी है। ता मैं डर जोगे भाई। अरे न्यू भी सुन में आएगी रात ना ये भूतनी तोड़ के ले जाए, ये गिया भूतनी तोड़ के ले जाए, क्या तोड़ के ले जाए, सारी सारी बात करें। यू क्या कर रहे हो आप?
ये मैं आपको अरबी पाड़ के दिखाता हूँ, जो इंच दो इंच की अरबी होती है, मैं किलो के हिसाब से फुटों के हिसाब से दिखाऊंगा।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
ये फुटों के हिसाब से लंबी मिलेगी आपको।
हाँ,
और मैं ये पाड़न लग रहा हूँ और पाड़ के मैं आपको अभी दिखाता हूँ।
वाह जी वाह, क्या बात। अरबी है या अरबी, दर्शकों बता दूं ये अरबी है भाई यो। और मैं इस टाइम कुरुक्षेत्र में मौजूद हूँ।
ये अरबी अरबी है एक,
ए देख लो तुमने तो उड्डड़ अर, अरबी देखोगे उड्डड़ बड़ी भैंस। डरियो ना पहले कहने लग रहे हूँ।
ये आपको मैं धो के भी दिखाऊंगा, ये धो के दिखाऊंगा आपको भी कितनी बड़ी अरबी है ये।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
ये पाँच पाँच किलो की अरबी है।
क्या बात है। अच्छा मतलब खान पीन में सही इस्तेमाल हो जाए इसका?
इसका सब्जी बहुत टेस्टी बनती है, इसका अचार भी बनता है और इसका पकौड़ा भी बनता है।
अच्छा।
इसका पकौड़ा इतना शानदार बनता है, बहुत बढ़िया पकौड़ा बनता है इसका। और बिल्कुल हाँ जी,
नहीं देखो पता क्या बात है या आप इसकी प्रकृति के छेड़छाड़ भी कह सका कुछ क्यों आप ले खुद का बीज तैयार लग रहे हो कराने यू किस तरह करो हो?
हाँ जी, हाँ जी, प्रकृति के साथ छेड़छाड़ नहीं है। बीज तो ये वही का वही है जो बीज था।
अच्छा।
और इसमें मैंने थोड़ा सा बस एक चीज़ की है, इस पे फूल नहीं आता।
हाँ। अच्छा।
फूल आने वाली चीज़ पर प्राकृतिक छेड़छाड़ हो सकती है, इस पे फूल नहीं आता।
हाँ। अच्छा।
और ये कंद से ही बनती है। जब मैं इसको लेके आया, ये दो इंच तीन इंच की लंबी गांठ थी, और उसके बाद मैंने पहले उन्नीस इंच की लंबी गांठ बनाई, दो किलो नौ सौ ग्राम में रिकॉर्ड बनाया मैंने इंडिया का लिम्का बुक में दो उन्नीस सौ अठानवे में।
और हाँ। हाँ। हाँ।
फिर दो हज़ार दो में मैंने इसका रिकॉर्ड बनाया, सवा तीन फुट लंबी पाँच किलो की अरबी का रिकॉर्ड बनाया लिम्का बुक में दो हज़ार दो का है।
ठीक है। ठीक है।
और ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये वैसे तो दूसरे को लगे भी माटी का डला है, ये माटी का डला लगता है ये, परंतु माटी का डला नहीं, ये अरबी है।
हाँ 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 माटी का लग रहा।
इससे पहले जिस दिन कुसुम गोत भी यहाँ पर आई थी, उसको भी मैंने पाड़ के दिखा दिया, आपके पीछे रखी है, उसका वज़न पाँच किलो के करीब है।
ठीक है। ठीक है। ये
हाँ, उठा ले ऊपर, पाँच, हाँ पाँच किलो वजन था इसमें।
न्यू लाख का को मगरमच्छ ठहरे हूँ छोटा। या पाँच किलो का बिल्कुल आराम तो होगा अरबी है भाई हो या। कहता मैंने सोच रहे हो तो और सौदा ठहरेगी मैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
बाइक न्यू टेढ़ा ना दिया पूरा न्यू दिया सोलह पॉइंट नौ में। न्यू करके यहाँ दिया हुआ टेढ़ी है ना ना न्यू ना दिया ये थी टूट गई होंदी भाई तो।
ये मैं अरे नु यार टेढ़ी है नहीं सीधे। हाँ?
डा पड़ी थी जी।
कोई बात नहीं, मैं आपको इसको धो के दिखाता हूँ,
भाई न्यू ना करिए कमरा ना दोबारा था।
मैं धो के दिखाऊंगा आपने।
हाँ।
ये अरबी ऐसे ही निकले आएगी जैसे पहली अरबी है।
ठीक है वाह जी वाह जी वाह।
ये आप इसमें कैमरा रखो।
पाँच किलो की अरबी है इसकी तीन हाइट कितनी होगी? दो ढाई फुट तो होगी जिसकी।
हाँ जी, दो फुट के करीब हाइट है।
दो फुट के करीब इसकी हाइट है, अरबी है या। कहता मैं किमें और सोच रहे हो। इतने कैमरा मैन तक हूँ भाई प्रॉपर तरीका तो ये कुछ और सौदे दिखांदा रहो, इतने दर्शकों तो बोर नहीं होंगे। आ कसी दिखा दे भाई, कसी दिखा दे। बहुत सारे भाई जो लखनऊ के हैं, अपना महाराष्ट्र के हैं, मैं पूछे जावा भाई हरियाणा में कसी किसी किसी यूज हो है। ए या कसी है भाई, या देख लो भाई, या इसी ही कसी यूज हो भाई अपना हरियाणा में। एक कैमरा मैन तो उठा ले भाई, कसी ने उठा लेगा, ए कसी ने उठा लेगा, ले ले। ए या कसी है भाई, या कसी है आप दे ए न्यू चलाए कर। हाँ ठीक है, अपने खेता में। और बहुत सारे भाई पूछे करें थे भाई हरियाणा में इस तरह ही कसी यूज हुआ भाई, आज तो हमने देख ली होगी।
मैं ये धो दी है, आप ये देखो, ये दो फुट की लंबी है और आप वज़न देख लो, चार पाँच किलो वज़न है इसके अंदर।
दो दी आप देख सको। आजो आजो। हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है भाई, चार पाँच किलो वजन इसका बिल्कुल आराम तो होगा।
तो ये ऐसे रिकॉर्ड बनाता हूँ मैं, और मुझे चाव है क्योंकि जब मैं स्कूल में पढ़ता था पाँचवीं क्लास में, उस टाइम मेरे को गांव में प्राइमरी स्कूल था, वहाँ टीचर ने मेरे को एक दस फुट लंबी पाँच फुट तीन फुट चौड़ी क्यारी दी थी, उसमें गेंदे लगाने थे।
हाँ अच्छा, हाँ हाँ हाँ
मैंने अपने पिताजी और भाई को लगाते हुए देखा था अमरूद के पौधे।
हाँ
उन्होंने पाँच छः फुट तक गड्ढा मार के और कंकर का थर निकाल के उन्होंने पौधे लगाए थे। इसी तरह मैंने उसका कंकर का थर निकाल के वहाँ पर गेंदे लगाए थे जो छः छः फुट के होते। जब मैं पाँचवीं क्लास में पढ़ता था, बहुत बड़ा बड़ा फूल था।
हाँ जी
वहाँ से मेरी दिलचस्पी हुई कि मैं खेती करूँगा और रिकॉर्ड एक रिकॉर्डर किसान बनूंगा। और रिकॉर्ड बनाने का ही मेरा लक्ष्य है। मैंने किसी पैसे से लालच नहीं है, कुछ नहीं है, मैं सिर्फ रिकॉर्ड ही बनाता हूँ और ऑर्गेनिक पैदा करता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो पता ही बात है आपने ऑर्गेनिक है, जैसे कि अरबी की जो मेन हाइट हो भाई इतना अक्सर हुआ है, तो जिस तरह आपने इतनी बड़ी बना दी है, कुछ तो छेड़छाड़ है देखो।
और हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, छेड़छाड़ नहीं है इसमें, तजर्बा है।
अच्छा
ये जहाँ से मैंने निकाल ली है ज़मीन कम से कम भी डेढ़ फुट नीचे खोद रखी है।
अच्छा,
नीचे खोद के मैंने लगाई और लगा के मैं आस्ता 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 बढ़ती चली गई, मैं ऊपर तक इसको लेके आया।
और देखो इसका कोई साइड इफेक्ट हो कोई?
और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल ऑर्गेनिक है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। खाने में बढ़िया है, अचार इसका बढ़िया बनता है, इसकी वो क्या बोलते हैं, इसके सब्जी यूज होती है और इसकी पकौड़े बहुत बढ़िया बनते हैं इसके।
अच्छा
हाँ जी, पकौड़े को इसके पकौड़े इतने गजब के बनते हैं, बहुत बढ़िया जी।
ठीक है जी बात।
हाँ जी,
और आप आई बात करा भाई यू केला रखे आपने?
ये आलू है, ये ट्रिपल टू आलू है और ये खाने में बहुत बढ़िया रहता है, इसी खाने में स्वादिष्ट है।
आलू है। अच्छा अच्छा बिल्कुल।
यील्ड थोड़ी सी इसकी कम है, फिर भी हम दो,
ए <coughs> ला भाई या गिया दिखा दे भाई इंदा सारे दर्शकों दा। अच्छा इस गिया का के नाम टेक रखे आपने?
ये देसी घी है।
अच्छा,
हाँ जी, इसका आर एस फिफ्टी नाम है।
इतनी हाइट है जो किस हिसाब है इसकी हाइट यार?
ये देसी वैरायटी है। मेरे फादर ने मेरे को आज से कोई चालीस पचास साल पहले मेरे को ये सीड दिया था और उनसे सीड लेके ही मैंने इसको तैयार किया है।
अच्छा हाँ
और मैंने यूनिवर्सिटी में भी काफ़ी बार कोर्स किए हैं खेती के।
हाँ हाँ ठीक है।
है तो मैं बहुत कम पढ़े लिखा, परंतु साइंटिस्टों के पास रह के कुछ न कुछ तो आदमी अनपढ़ भी सीख जाता है, कुछ न कुछ आता है।
अनपढ़ भी सीख जाए।
हाँ जी,
और जिस तरह अपन वगैरह पढ़िया में रहेगा, पढ़िया मरगा बन जाए, पढ़े लिखे में रहेगा, और फिल्म भी बना रखी है आपने सुन माई है।
हाँ जी। मेरी सबसे पहले फिल्म आई थी डी डी वन पे छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ छियानवे को।
ठीक है, आजो आजो गला गला आजो।
उस उसके बाद डी डी टू पे आई मेरी, डी डी किसान पे भी आई।
हाँ अच्छा
और हर बार हर साल अब तो दो तीन चार पाँच फिल्में बनती रहती है, जैसे आप टेलीफिल्म बनाने लग रहे हैं आज, ऐसे बनती रहती हैं।
हाँ हाँ और देखो हाँ
और मुझे बड़ा चाव है जब आते हैं और आप पूरे देश में दिखाते हैं, हमारी भी पब्लिसिटी होती है और लोगों को ऑर्गेनिक चीज़ या ऑर्गेनिक बीज भी मिलते हैं।
ठीक है बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा आप नहीं बताओ, आप यू बीज बाहर बाहर भी भेजो, कौन से कौन से देश में भेजो?
मेरे से कनाडा के लोग लेके गए हैं।
उड़ना जो प्रॉपर तरीका दिखना चाहिए आप इस।
हाँ जी, मेरे को कनाडा के कनाडा के लोग, पंजाब के लोग कनाडा लेके गए थे इसका बीज और पूरे भारत में लोग मेरे से इसका बीज मांगते हैं और एक दिन में सौ सौ फ़ोन आते हैं और मैं इसीलिए अपना फ़ोन बंद करके रख के आया हूँ, भाई कोई बीच में डिस्टर्ब ना हो।
हाँ जी। अच्छा। अच्छा। डिस्टर्ब ना करे।
हाँ जी, मेरे पास दिन में सौ सौ फ़ोन आ जाते हैं।
वाह जी वाह, क्या बात। अपन यूं कह सका मालदार भी हो गए साथ में।
ना मालदार, मुझे मालदार की कोई ज़रूरत नहीं, मैं इतने में जितने लागत आती है उतनी में दे देता हूँ, कोई ज़्यादा नहीं पैसे लेता, मैं ठगता नहीं किसी को।
अच्छा अच्छा ठीक है बात। और जो कर ले मोस्टली अपनी की के खराब भी हो जाए है, ज़्यादा में खराब हुआ, इतनी कैपेसिटी है इसकी भी।
नहीं, जो ऑर्गेनिक चीज़ है, मैं आपको केले भी दिखाऊंगा आगे, जो ऑर्गेनिक चीज़ है वो उसमें कैपेसिटी होती है, वो जल्दी ख़राब नहीं होती।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। ठीक है ठीक है।
कच्ची है चाहे वो पकी हुई है, जल्दी ख़राब नहीं होती।
हाँ।
और जो जल्दी ख़राब होती है वो रासायनिक दवाइयाँ और रासायनिक खाद वाली चीज़ें जल्दी ख़राब होती है, कई दिन तक तो ये बुझती नहीं है।
ठीक है।
जैसे फ्रिज में रखते हैं ये दस पंद्रह दिन तक रहती है, वो पाँच दिन में रहती है, पाँच दिन में ख़राब हो जाती है।
हाँ हाँ। ठीक है ठीक है।
हाँ जी,
और देखो आप मिट्टी का रख रखाव किस तरह रख रहे हो, पानी किस तरह के यूज कर रहे हो इसमें।
पानी बिल्कुल जो पीते हैं हम वही पानी यूज कर रहे हैं इसमें।
ठीक है।
और इसमें आपके सामने देखो, ये इधर छः छः फुट की लौकी लग रही है, इधर मैंने छः छः फुट की,
दिखा दे भाई, ए आओ जाओ ना जा कैमरा मैन के चार्ज जूते दस जियो भाई, लेकिन दिखाना सारा सौदा पड़ा भाई।
हाँ वो छः छः फुट की लौकी है।
छह छह फुट की घी है भाई, या घिया जो अपना एक डेढ़ डेढ़ दो दो फुट के हुए हैं।
हाँ जी, ये पीछे से मापी है हमने छः छः फुट की है। हाँ जी,
आप देख सको छह फुट की घिया लग रही है। और या यू के तो चंबो है, you cooker के सौदा न समझ रहा।
और इसकी लंबाई बढ़ाने का भी और तजर्बा बताता हूँ आपको कि क्यों हर एक किसान को पता लगना चाहिए।
और हाँ ध्यान कर दे बाबू ने। हाँ हाँ
मैंने एक गिया वहाँ लगाई, एक यहाँ लगाई, मैंने इसको नीचे नीचे चला के इसकी जड़ें बनाई दस फुट तक, और दस फुट उधर वाली इधर तक बनाई।
हाँ ठीक है।
फिर मैंने
अच्छा जो ले बेल चलती रही और दबती रही, चलती रही दबती रही।
हाँ उसको दाबते रहा, हाँ इसकी जड़ें बन रही हैं, क्योंकि अब तो पानी जैसे फुहारे से पानी डालते हैं तो उसमें ऊपर निकला ही नहीं, मैंने बिल्कुल दाब रखा था इसको।
हाँ हम्म हम्म
तो इसमें अगर मैं दाबूँ इसमें, हाँ ये सारी जड़ें बन रही हैं इसकी, और जितनी जड़ें ज़्यादा होंगी उतनी ही लंबी या मोटी घिया बनेगी।
दिखा भाई कर गया जड़ दिखा दे। हाँ अच्छा,
अगर आप जड़ें नहीं बनाएंगे तो पतली पतली घिया रह जाती है।
हाँ पतले पतले गया है।
मैं वो भी दिखाऊंगा जो पतली रहती हैं, वो बिना दवाई वाली।
वाह जी वाह, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। आज तक सारा सारी बात बताएगा जावांगे।
और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इधर आ जाओ आप, इधर ये गोभी है ऑर्गेनिक।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। गोभी है दिखा दे भाई।
हाँ, ये कई दिन तक भी ख़राब नहीं होती गोभी। पहले बार मैंने ये लगाई थी, जो इस बार लगाई है गोभी, इसमें उतरने लगी।
हाँ ठीक है।
आज भी तोड़े हमने, दो दिन पहले भी तोड़ी थी इसमें आपकी सब्जी। अगर आपको मैं दिखाऊंगा लास्ट में आप इसको खा के देखियो, ये जैसे टिंडी घी होता नहीं हमारा, ऐसे सर्दियों में टिंडी घी होता है, ऐसे स्वाद लगती है।
हाँ ठीक है। हाँ हाँ हाँ
मैं तोड़ के खड़ा के दिखाऊंगा आपको बाद में जब इधर आएंगे।
ठीक है।
इसके बाद मैं दिखाऊंगा आपको, ये चुकंदर है।
नहीं आप एक बात और बताओ मेरे जो ले खाद में के के यूज करो हो आप?
हाँ जी, हाँ जी। खाद में देसी खाद यूज करते हैं, जो भैंस गाय का गोबर है वो गला सड़े एक साल पुराना ही यूज करते हैं इसमें हम, और कुछ नहीं डालते।
गोबर। हाँ हाँ अच्छा ठीक है बात।
और उसी को गला सड़े को हम छान करके, जलने से छान करके, और उसमें हम जीवाणु मिलाते हैं।
हम्म हाँ हाँ
जो जीवाणु ऑर्गेनिक जीवाणु है।
अच्छा जीवाणु है आप पड़ा
हाँ जी हाँ जी, जीवाणु में मैंने मिला रखे हैं, इसमें दिखाऊंगा आपको मैं, जीवाणु मिला रखे हैं और जीवाणु वाला खाद सारा हम इसमें सारी फसल में फेंक देते हैं और फेंकने के बाद वो जीवाणुओं से इसकी जड़ें मजबूत होती हैं।
ठीक है। हाँ हाँ। हाँ।
जितनी पौधे की जड़ें मजबूत होगी उतना ही पौधा एवरेज ज़्यादा देगा, उतनी फसल ज़्यादा निकलेगी।
हाँ। वाह जी वाह। हम्म
लो मैं जीवाणु दिखाता हूँ, फिर दिखाऊंगा आपको इसका। इधर आओ आप, ये मैंने
हम्म। जीवाणु आप कौन किस टाइप के जीवाणु जो आप किसान का सच्चा मित्र कैंचुआ ना बोल रहे हैं।
देखो, हाँ सच्चा, हाँ सच्चा मित्र कैंचुआ नहीं है, ये जीवाणु है, ऑर्गेनिक पैदा करते हैं इसको, ऑर्गेनिक बनाते हैं जीवाणु को।
ठीक है।
और उनसे जैसे एजावेक्टर है, दूसरी चीज़ें हैं, ऐसे जीवाणु हैं, मेरे नाम नहीं याद रहते इंग्लिश के, क्योंकि मेरे सिर में चोट लगी थी एक्सीडेंट में, उसके बाद मुझे बातें याद नहीं रहती।
चल देखते हैं। ठीक है ठीक है। अच्छा। अच्छा।
तो इसमें जीवाणु मिला रखा, मैं दिखाऊंगा आपने।
जीवाणु देख लो भाई जिंदगी में आप मेरा हिसाब तो पहली बार जीवाणु देखने लग रहे होगे।
हाँ, ये इसमें जीवाणु मिला रखा खाद में। ये खाद मैंने जो हमारे वो पौधे हैं, इसके फलदार पौधे हैं, इसमें इसमें जीवाणु जैसे एक हज़ार जीवाणु मिलाए। अग जैसे कहने ये किसी से लेके आए थे हम, यूनिवर्सिटी से लेके आए थे, तो इसमें एक हज़ार ये गोबर का खाद है, पुराना पुराना एक साल दो साल पुराना, इसमें छान के हमने इसमें मिला दिया।
अच्छा एक हजार जीवाणु को तोड़ ले आप। हाँ हाँ। किस चीज में मिला रखे गोबर है यू? ठीक है।
और इसका गिल्ला रखना पड़ता है, अगर सूखा होगा तो उसमें जीवाणु नहीं बढ़ेंगे, अगर गिल्ला रहेगा तो इसमें जीवाणु की मात्रा, आज इसमें कई करोड़ जीवाणु है इसमें, आज एक हज़ार जीवाणुओं से कई करोड़ जीवाणु है इसमें, और बीस तारीख तक इसमें बहुत बन जाएंगे, क्योंकि मैंने बीस तारीख को इन जो फलदार पौधे हैं इन्हीं के अंदर डालना है, इनके अंदर डाल के और इसमें मिट्टी में मिला दूंगा इसको जी।
आ फिर आप इतिहास से ले। अच्छा। हाँ हाँ। और जैसे फिर इसको ले न्यू मिट्टी में मिला दो न्यू खिंडा दोगे।
हाँ नहीं, ऐसे पक, ऐसे तांसला में पा करके और नहीं पौधे से उनकी जड़ छोड़ के एक दो दो फुट तक, और बाकी में जितने भी परछाई है पौधे की उसमें डाल देंगे और मिट्टी मिला देंगे।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और ये इसकी जड़ें और विकास करेंगी, विकास जितनी जड़ें विकास करेंगे उतने पौधा विकास करेगा।
ठीक है। वाह जी वाह।
और आपको दिखाता हूँ अब, क्योंकि अंत आ रहा है इसका किन्नू का। किन्नू से पहले मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, ये जो किसान ने, हर एक किसान ने करना चाहिए, किसान करते नहीं।
किन्नू का। दिखाओ जी दिखाओ। जी जी।
देखो इधर आओ, ये चुकंदर है। दो चीज़ से, हाँ दो चीज़ से खून बनता है डायरेक्ट, एक चुकंदर से एक अनार से।
ये चुकंदर है। ठीक है। हाँ। हाँ अनार से।
किसान ने दोनों चीज़ लगानी चाहिए।
हाँ हाँ।
मैंने दोनों लगा रखा, उधर अनार खड़े है, इधर चुकंदर है।
हाँ चुकंदर।
और चुकंदर, एक चुकंदर सर्दियों में जैसे अब दस दिन में पाँच दिन में तैयार हो जाएगा ये, तो इसमें तैयार होने के बाद एक चुकंदर डेली एक आदमी के अंदर जाना चाहिए इसका, इसका जूस।
हाँ जी हाँ जी। जाना वाह जी वाह।
ये हज़ारों कई हज़ार बोर किए मैंने ऐसे, और इसका चुकंदर इतना, ये बिल्कुल ही सारी की सारी ऑर्गेनिक है, इतना मीठा लगता है ये बहुत ज़्यादा।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
जैसे हम किसी चीज़ के किन्नू का जस जूस निकालते हैं, एक एक उसमें गेर लेते हैं, ये एक चुकंदर गेर लेते हैं और जूस पीते हैं सब।
हाँ हाँ। ठीक है बात है।
तो चुकंदर पीने वाला का, अनार खाने वाले को बीमारी भी कम होती है।
बीमारी कम होती है। वाह जी वाह क्या बात है।
हाँ जी, हाँ आओ इधर।
आगे जी आगे। आजा भाई।
ये ये आपके सामने आपके ऊपर है, ये किन्नू है, ये सीडलेस किन्नू है।
हाँ। किन्नू है भाई ये देख लो भाई।
ये कम ही रह रहे हैं इसमें क्योंकि इसका बिल्कुल लास्ट आ रहा है।
कमर सीजन सीजन जा लिया इसका।
हाँ, सीजन जा लिया।
दिखा दे भाई किन्नू।
और ये किन्नू है, सीडलेस किन्नू है ये, इसमें कोई सीड नहीं है।
वाह जी वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे एक का कैमरामैन तो हुए मोटी मोटी की और दिखा दे भाई, जाल के ऊपर पड़ी है ये।
फिर वो आते हुए आते हुए आते हुए दिखाएंगे आप, आते हुए दिखाएंगे आपको।
अच्छा तो ही देखा है, चलो भी तो ही देख लें जी।
और इधर फिर मैंने चुकंदर लगा और चुकंदर से आगे फिर मैंने ए, तीन चरों में फिर गोभी लगाई, उसके बाद तीन चरों में फिर गोभी लगाई, उसके बाद तीन चरों में फिर लगाई।
चुकंदर लगा रखे हैं। हाँ हाँ ठीक है बात है।
किसान क्या करता है, अगर खाने की सब्जी लगाता है एकदम जाके सौ दो सौ बूटे लगा देता है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
सौ दो सौ बूटे नहीं लगाने चाहिए, बीस बीस पच्चीस पच्चीस बूटे लगाओ, हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन के फैसले में, इतने पहली आले फिर दूसरी आए फिर तीसरी आए, ऐसे लगानी चाहिए।
हाँ। हाँ जी हाँ जी। ठीक है।
चाहे तो एकदम रल-, रेला हो जाता है और बाद में फिर उसके खाने को भी नहीं मिलती।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
और ये है ग्रेप फ्रूट। इसमें ग्रेप फ्रूट पहली बार मैंने इस पर फल लिया था, इस ग्रेप फ्रूट पे।
ग्रेपफ्रूट। अच्छा ठीक है।
और इसका मकसद क्या है, ये खट्टा होता है और ये शुगर कंट्रोल करता है।
हम्म। हाँ।
जो शुगर वाला आदमी इसको पंद्रह दिन इसका जूस पी ले ना, पूरे साल शुगर नहीं होगा, शुगर नहीं होगा।
हम्म वाह जी वाह।
और परहेज तो रखने पड़ते हैं, शुगर वाला का भी शुगर कंट्रोल कर देता है ये।
हाँ हाँ हाँ। कंट्रोल करते हैं।
हाँ जी, इसका अच्छा फल होता है, किन्नू से डबल होता है ये।
वाह जी वाह।
हाँ जी, हाँ जी, ये, ये एक मिनट, ये, ये है ग्रेप फ्रूट, ये ग्रेप फ्रूट है और इसमें लग भी रहे होंगे, देखो मेरे को कम दिखता है, नीचे लग भी रहे हैं इसमें,
ए दिखा दे भाई। ये ठीक है। अ, ना जी लैग तो कौन रहे मेरा हिसाब तो दिखे ना।
जड़ गए सारे।
जड़ के सारे इसका सीजन जा लिया, सीजन जा लिया इसका।
हाँ जड़ गए, हाँ सीजन जा लिया इसका। और इसके बाद आपको मैं दिखाऊंगा बेल पत्थर।
बेल पत्थर।
बेल पत्थर, बेल पत्थर का क्या मकसद है, बेलगिरी भी बोलते हैं इसको, कई जगह बेल पत्थर भी कहते हैं।
वाह जी वाह। हम्म। ये यूरिया भाई, ये दिखा दे भाई,
हमारे पूरा आओ, पूरा बड़ा दिखाऊंगा आपको, इधर से बड़ा दिखाऊंगा, पूरा आओ भाई,
बड़ा दिखा दे। ए ये दिखा, ये उर्ली साइड आएगा, दिखा दे भाई।
ये देखो, दिखाओ, ये बेल पत्थर बोलते हैं हमारे हरियाणा में इसको।
वाह जी वाह। हाँ
इसका अगर हम जूस दस पंद्रह दिन गर्मियों में पिएं तो पूरे साल गर्मी नहीं लगती।
हाँ। नहीं लगती है
ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है सारी चीज़, और इसका जूस ज़रूर पीना चाहिए, गर्मी महसूस नहीं होती इसके जूस पीने वाले को।
बिल्कुल।
और इसके बाद ये पौधा है हिसार सफ़ेदा अमरूद का, और इस पे हम एक सीज़न में ही लेते हैं और दूसरे सीज़न नहीं लेते क्योंकि लगता बारह महीने है ये।
अच्छा जी। अच्छा। हम्म हम्म
इसकी कटिंग करके अब इसमें अमरूद आएगा और ये दो महीने में पक के तैयार हो जाएगा।
हम्म। ठीक है।
इसके बाद आपको ऊपर देखो, आप ऊपर मैंने सेम फली लगा रखी है इस पेड़ पे।
सेम फली मतलब?
ये सेम फली सब्जी बनती है इसकी, ये चौड़ी चौड़ी है, डेढ़ डेढ़ फुट की दो।
हाँ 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 दिखा दे भाई, थोड़ी जूमिंग करके दिखा दिए भाई।
हाँ, ये सेम फली है और सेम फली की सब्जी बहुत अच्छी बनती है। ये मैं हर साल लगाता हूँ।
अच्छा जो अपना टोटल एरिया है ये टोटल पड़ता होगा जी।
ये बारह तेरह मरले ज़मीन है, बारह चौदह मरले ज़मीन है, ज़्यादा नहीं है।
अच्छा ठीक है
इसके बाद दिखाता हूँ मैं रतालू आपको, और ये है रतालू।
ठीक।
ये रतालू है, एक
हाँ जी। के सौदा था वो भी हो।
ये रतालू है, इसकी बेल लगभग सौ फुट तक फैल जाती है, लंबी बढ़ जाती है।
अच्छा। हाँ।
और इसके नीचे से कंद निकलते हैं जिसकी सब्जी बनती है, इसको रतालू बोलते हैं।
हाँ। ठीक है। हाँ।
इसके दस दस किलो तक के भी कंद निकलाते हैं।
हाँ। अच्छा यू केस।
ये कंद है इसका।
अच्छा।
और इसका रंग दिखाता हूँ मैं आपको, आप इधर देखिए, यहाँ से देखो आप, ये जामुनी रंग है।
हाँ। हाँ। ठीक है।
और इसकी पनीर जैसी सब्जी बनती है, जैसे पनीर की सब्जी बनती है।
अच्छा।
इसके इसका छोलने की ज़रूरत नहीं होती, इसको तोड़ के बोरी पर रगड़ लो, इसका मालूम मामूली छिलका होता है।
हाँ हाँ। ठीक है।
और इसके छोटे छोटे पीस बना के जैसे हम उसको तलते हैं पनीर को, ऐसे तल के और मटर में मिला लो, किसी सब्जी में मिला लो, इसकी पनीर जैसी सब्जी बनती है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। वाह जी वाह, बहुत बढ़िया।
और इसके बाद इसके बाद दिखाऊं मैं आपको, यहीं पर मैंने वो लगा रखा था जिमीकंद, जिमीकंद।
हाँ। जिमीकंद।
और ये ये जिमीकंद है, यहाँ से खोद दिया है इसमें, दिखा भाई, इसमें से खोद दिया है, इसमें से खोद दिया है।
इसमें तो खुद दिखा भाई, दिखांदा रहो अगला।
और ये जिमीकंद है।
हाँ।
ये जिमीकंद इतना गर्म होता है कि इसको आप मटर या किसी दूसरी सब्जी में बना के खा सकते हो।
हाँ।
इसको भी तलना पड़ता है और इसको ज़्यादा नहीं, पूरी कली को नहीं खा सकते इसको।
ठीक है। थोड़ा जूमिंग, थोड़ा आगे ना क्या दिखा दे भाई, यू के कछुआ टाइप है।
जो लोग कछुआ टाइप है, कच्छू जैसे होते हैं इसके, हाँ ये जिमीकंद है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है।
कछुआ देखो। ठीक है।
ये दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच किलो के भी हो जाते हैं। ये है पहाड़ी, ये पहाड़ों में होता है, यहाँ नहीं होता है, परंतु मैंने यहाँ उगा दिया।
वाह जी वाह। पहाड़ी। पूरा किस तरह होया फिर?
लोग कहते हैं यहाँ नहीं होता, लोग कहते थे यहाँ नहीं होता, परंतु मैंने यहाँ उगा दिया।
पूरा भी सही हो गया मतलब कि? अच्छा। ठीक है।
इससे बड़ी बड़ी भी निकली हैं, तो ये दो ढाई किलो की है और तीन चार पाँच किलो तक भी मैं इसको लेके जाऊँगा।
अच्छा। ठीक है। वाह जी वाह।
तो <clears throat> इसकी सब्ज़ी बहुत गर्म, जो लोग अंडा खाते हैं उसको अंडे खाने की ज़रूरत नहीं है, गर्म होती है।
हम्म।
और सर्दियों में दो तीन महीने इसको खाते हैं, नवंबर पंद्रह नवंबर से लेके और पंद्रह फरवरी तक खाई जाती है।
हाँ।
नहीं ये गर्म होती है ज़्यादा।
और इसका जो कर ले अपने बीज की जरूरत पड़ेगी किसी भाई ने, इसका बीज इसमें तो निकला।
इसका बीज इसी में से काट के बनाते हैं, काट ले इसको, काट के इसके टुकड़े बना बना कर, छोटे छोटे टुकड़े बना कर, ये देखिए ये आँखें हैं इसकी, ये आँखें दिखती हैं, ये आँखें हैं इसकी, ये उगने वाली आँखें हैं।
अच्छा इससे काट ले थोड़ा वाले बोले। हाँ हाँ। हाँ ठीक है। हाँ हाँ हाँ। ठीक है।
इसमें देखो ये इधर भी आँखें हैं, ये ये सारी आँखें हैं देखो इसमें, ये दिख रही होगी आपको, ये आँखें हैं।
हाँ हाँ क्या है। हाँ हाँ बिल्कुल।
मुझे तो हाथ से रड़कने से पता लगता है क्योंकि मेरे को कम दिखते हैं, नज़दीक से बिल्कुल नहीं दिखता।
हाँ हाँ।
ये है जिमीकंद। इसके बाद दिखाऊँ मैं आपको काला पोंडा।
काला काला पोंडा गंडा।
काला पोंडा, हाँ गंडा बोले जिसको, ये काला पोंडा है।
अच्छा। काला पोंडा।
ये जिसके दांत भी नहीं है उसको छोल का पोरी दे दो, वो बिना दांत भी चूस लेगा इसकी पोरी को, इतना फोका होता है।
हाँ। अच्छा इतना पक्का होता है।
और जो सबसे मशहूर है हमारे हरियाणा के अंदर, जो मशहूर था गन्ना, उसको मुआनिया गन्ना बोलते थे, और वो लोगों ने लुप्त कर दिया, कहीं नहीं मिलता, परंतु मैंने उसको भी साँभ के रखा, मैं उसको भी दिखाता हूँ आपको।
हाँ। हाँ। ठीक है। हाँ। हाँ। वाह जी वाह।
इसकी गुड़ शक्कर, इस जैसी गुड़ शक्कर किसी गन्ने की नहीं बनती।
हाँ।
ये है मुआनिया गन्ना, ये देखो ये मुआनिया गन्ना है।
ठीक है जी। हाँ।
इस जैसा गुड़ शक्कर और चूसने में कोई गन्ना इसका मुकाबला नहीं कर सकता। ये है मुआनिया गन्ना।
ठीक है जी।
और मैं हर रोज़ हर रोज़ इसका, जिसका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, कहते हैं जो बीमार रहते हैं कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया इसका फलानी हो गया, एक गन्ना डेली चूसो कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा बिल्कुल भी, एक मिनट भी किसी का कोलेस्ट्रॉल एक सेकंड नहीं बढ़ सकता।
हाँ हाँ। हाँ जी। हम्म।
और आप किसी देसी वैद्य को भी पूछ लो, जो गन्ना चूसेगा उसका कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा।
वाह जी वाह।
हाँ जी। और इसके बाद, इसके बाद दिखाता हूँ मैं आपको, देख ले भाई इसको पूरी फ़ोटो ले ले, ये मुआनिया है, दूसरे देख के भी कह दिया हाँ भाई है मुआनिया, ठीक है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
और इसके बाद है मेरे पास एक पंजाब की वैरायटी,
पंजाब की वैरायटी देख लो भाई।
पंजाब की वैरायटी है मेरे पास, इसका नाम है ट्रिपल जीरो अड़तीस, जीरो अड़तीस।
ट्रिपल ज़ीरो अड़तीस।
ये गिर गया, कोई रुका नहीं, बढ़ गया बहुत ज़्यादा, लंबा बढ़ गया था ये, गिर गया।
हाँ। अच्छा।
और इसका थोड़ा टाइट तो है ये चूसने में, परंतु इसमें एक एक गन्ने में चार चार पाँच पाँच किलो वज़न हो जाता है, चार चार किलो पाँच पाँच किलो भी वज़न हो जाता है इसमें।
हाँ। ठीक है बात है। हम्म।
गिरने के बाद थोड़ा वज़न कम होता है।
वाह जी वाह।
और इसके बाद दिखाता हूँ मैं आपको देसी केला, जो हमारा हरियाणा का है।
हाँ हाँ। अच्छा हरियाणा का केला देख लो भाई।
ये ज़्यादा नहीं बढ़ता, ये देखो चार पाँच फुट तक ही इसकी गढ़ आ जाती है और ये ऊपरी पकता है।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
इसमें पीछे हमने चमासे में तीन गढ़ पकी इसकी, और तीन गढ़ पकी, तीनों गढ़ ऊपरी पक गई इसकी, हमने तोड़ के नहीं रखा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और एक और खासियत है इस केले के अंदर ऊपर पकने की, जैसे लोग व्यापारी लोग या कोई भी है, ये कोई बर्फ़ से पकाता है, कोई कोयले से पकाता है, धुआं दे कर पकाता है, परंतु कोई दवाई से पकाता है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। ठीक है। हाँ हाँ।
उसका केला अगर ऊपर से ख़राब हो गया, अंदर से उससे पहले ख़राब हो जाएगा।
हाँ।
अगर इसका केला ऊपर पकया केला अगर काफ़ी दिन घर रखा है, पंद्रह दिन बीस दिन, थोड़ा काला भी हो गया, अंदर से बिल्कुल काला नहीं होगा, अंदर से ऐसे का ऐसा निकलेगा जिस दिन जैसे आपने तोड़ा था।
हाँ। हाँ। वाह जी वाह।
इसमें ये खासियत है ऊपर पकने वाले की। मैं तो ये कहता हूँ किसानों को भी हर एक घर में एक एक दो दो केला के पेड़ ज़रूर होने चाहिए, फलदार, हर एक फलदार के पौधे पौधे होने चाहिए।
ठीक है। हाँ हाँ।
और बच्चे इसको खाएंगे तो जहर को नज़दीक नहीं जाएगा कोई भी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी, हमारे बच्चे मोल का केला नहीं खाते, यहाँ जब पक जाते हैं इसको खाते हैं, मोल वाले को कहते हैं कड़वे लगते हैं।
कड़वे लगते हैं।
और ये आपके सामने बेरी है, इसको थाईलैंड एप्पल बोलते हैं, इस एप्पल, इसको ग्रीन एप्पल भी बोलते हैं।
बेरी है भाई। थाईलैंड एप्पल। ठीक है।
और इसके बाद मैंने एक कश्मीरी गोला सेब लगाया है, बेर का नाम है गोला सेब।
हाँ। हाँ हाँ दिखाओ फिर।
ये अभी लगाया मैंने, ये अभी लगाया छोटा पौधा, अगले साल ये अगले साल फल दे देगा, ये अगले साल इसका फल आ जाएगा।
वाह जी वाह। हम्म।
और इस पे गोला गोला बेर लगेगा। अगले साल जब आप वीडियो बनाना आएंगे तो आपको इसके बेर दिखाऊंगा मैं इसके ऊपर, क्योंकि इसके जड़ में से मैं गन्ने ख़त्म कर दूंगा, गन्ने परान लगाऊंगा, तो यहाँ ये बेर ही बेर दिखेगा आपको, इसके गोला बेर, सेब की तरह बेर गोल।
हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल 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 देखो। हाँ। सेब की तरह ठीक है बात।
हाँ जी हाँ जी।
वाह जी वाह। आप देख सको भाई इस टाइम हमें मौजूद थे।
बात सुनो, मैं आपको पहले एक चीज़ और दिखाता हूँ।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
ये बेरी हमने मई में काट दी थी,
आपने ये बेरी मई में काट दी थी।
मई में दो फुट ऊपर से बिल्कुल डाल दी थी इसको।
अच्छा।
फिर हमने इसमें हल्दी लगाई, हल्दी के ऊपर हमने खरबूजा लगाया, ये लगा दिया था हमने फरवरी में, बेरी कटी है मई में।
अच्छा। हाँ। ठीक है। ठीक है।
तो फिर इसमें हमने खरबूजा लगा, खरबूजा खाया, कांकड़ी भी लगाई।
हाँ हाँ।
जब तक हल्दी मतलब वो हो गया, हल्दी जम गई।
हम्म हम्म।
हल्दी जमने के बाद फिर हमने इसमें पानी देना, माटी चढ़ाई, पानी दे दिया, खाद घेर दिया।
हम्म हम्म।
फिर ये फूटनी शुरू होगी ये बेरी।
हम्म।
और बेरी फूटने से पहले जब बेरी ऊपर तक आई, जब तक हल्दी पक चुकी है।
पक चुकी है।
इसमें तीसरी खेती है ये, ये तीसरी खेती है।
वाह जी वाह, क्या बात।
और किसान को ये कहता हूँ, जो किसान अपनी घर की हल्दी नहीं लगाता, जो अपने फ्रूट नहीं लाता, उसका क्या फ़ायदा किसान को लगा?
हाँ। हाँ।
क्या किसान है वो? किसान ने फलदार पौधे भी रखने चाहिए, अपने वहाँ मसाले भी लगाने चाहिए।
हाँ हाँ।
मैं आपको सौंठ भी दिखाऊंगा और यहाँ काली हल्दी भी दिखाऊंगा आपको।
हाँ सो वाह जी वाह, क्या बात है।
मैं वो सारी चीज़ दिखाऊंगा। सौंठ के पौधे, लोग कहते हैं अदरक से सौंठ बनती है, अदरक से सौंठ नहीं बनती, सौंठ हल्दी जैसा पौधा होता है उससे सौंठ बनती है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और खुशबू दिखाऊंगा भाई, सौंठ की खुशबू है या नहीं है।
ठीक है बात।
मैं चलो आगे दिखाता हूँ मैं आपको।
वाह जी वाह। भाई तो मैं अचंभा में जो है कि ऐसा कुछ भी उसका है। हे परमात्मा, हे दादा खेड़ा, हे मेरे मालिक, यू के सौदा हो गया।
एक चीज़, एक चीज़ और बताऊँ मैं आपने, जो मेरा नींबू था उस नींबू से मैंने गुट्टी बांधी और गुट्टी बांध करके मैंने पौधे तैयार किए।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
और पौधे जो तैयार किए हैं ये दो महीने के पौधे हैं, इसके ऊपर नींबू लग रहे हैं, यहाँ भी नींबू लग रहे थे।
नींबू लग रहा है, दिखा दे भाई। दो महीने का पेड़ा पे नींबू लग रहा है।
ये पौधे हैं, ये मैंने यहाँ क्यों रखे, क्योंकि अगर मैं बाहर रखता दो महीने पहले गर्मी ज़्यादा थी, पौधे सूख जाते।
हाँ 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 हाँ।
हल्दी के बीच में रखे मैंने ये। और इस पे नींबू यहाँ भी मैंने कल मेरे से लेके गए थे कोई मोल, उसमें भी मैंने नींबू लग, उस पर उस पर भी नींबू लग रहे थे, दो दो तीन तीन नींबू।
हम्म हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल।
और फूल आ गया तकरीबन इस पर सब पे फूल आ जाए पाँच सात दिन में आ भी रहा।
हम्म।
देखो वो पर फूल आ रहा भाई, देखो वो फूल आ रहा, फूल फूल आना शुरू हो गया पौधे के ऊपर ही।
दिखा दे भाई। फूल आ रहा है वाह जी वाह, बहुत बढ़िया, ऐसी वैरायटी है भाई।
ये ऐसी वैरायटी है। हाँ जी।
कैमरामैन तो हूँ जो चीज दिखानी नहीं जमल चलो वह जाकर दिखा देकर भाई,
और ये है देसी लहसुन,
घबराना को नहीं इतना, आज तेरे तो दूध पिया के ले रहा हूँ मैं।
ये है देसी लहसुन, देसी लहसुन।
हाँ, देसी लहसुन दिखा दे भाई। हाँ
और देसी लहसुन लोग क्या करते हैं, देसी और बलाती वो पकड़ते हैं लकड़ी सी, उसके लिए लकीर मारते हैं, कोई लकीर पाँच इंच पे है, कोई दस इंच पे है।
हाँ हाँ हाँ।
मैंने इसके पैमाना बना रखा है, साढ़े छः इंच पे इसकी लकीर लगती है, लोहे का बनवा रखा है।
अच्छा। हाँ।
और एक आदमी पूरा किले में शाम तक लकीर मार दे अगर किसी ने किला लगाना हो।
वाह जी वाह।
अगर वैसे लकड़ी से मारने लगे तो चार दिन में भी नहीं लगता, पाँच दिन में भी नहीं लकीर बना सकता।
हाँ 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 हाँ।
और साथ साथ में इसमें लगाता चला जाता है।
लकीर का मतलब नहीं समझे किस तरह।
लकीर जो लाइन, लाइन टू लाइन हम लगाते हैं, हाँ लाइन टू लाइन जो बनाते हैं, वो हमने एक शकंजा बना रखा है, उस शकंजा से लाइन मार देते हैं।
हाँ हाँ लाइन होगी, ठीक है ठीक है। हाँ हाँ। ठीक ठीक। वाह, फाड़ा टाइप बना रखा है।
हाँ फाड़ा टाइप, फल टाइप में दिखाऊंगा वो आपको, वो भी दिखाऊंगा आपको मैं बाद में।
ठीक है जी। ठीक है ठीक है।
और ये है करेले, ये सूख गए आपके इंतज़ार में, सूख गए।
हाँ करेले। अच्छा करेले सूख गए।
ये डेढ़ डेढ़ दो दो फुट के करेले थे, सारे के सारे सूख गए, सूखने और पट गए।
हाँ।
देखो आप इधर देखो, ये पट भी गए और पट के इनमें से कईयों का तो बीज निकल गया आपके इंतज़ार में।
हाँ हाँ फट गए। हाँ।
और इससे बड़ा,
वाह जी। मैं मेरी थोड़ी तबीयत डाउन चल रही है इस करके मैं पहुंच नहीं पाया।
हाँ आप बीमार हो गए, बीमार होने के कारण आपका देखो ये ये फट गए, ये सारे करेले फट गए, दो दो फुट से लंबे थे और ये सुंगड़ गए।
हाँ। हाँ।
इसमें लगभग उन्हें वज़न तोलिया था, एक छोटा सा कंडा था हाथ का इसका, इसमें डेढ़ किलो वज़न था, इस करेले में डेढ़ किलो वज़न था।
अच्छा। हम्म। वाह जी हाँ।
और ये भी सूख के मुड़ के गोल हो गया, गोल हो गया, सवा दो फुट लंबा था।
गोल हो गया।
तो इसके ये जो पौधे हैं इधर देख रहे हैं आप, देखें ये जो मैं पकड़ रहा हूँ ये सौंठ के पौधे हैं, ये सौंठ के पौधे हैं, हल्दी जैसे लगते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। सौंठ के पौधे हैं। हाँ।
और मैं सौंठ भी दिखाऊंगा, आओ दिखाऊंगा। और इस इस चादर के अंदर क्या है आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर हल्दी है, देखो कितनी हरी खड़ी है अभी।
हाँ। अच्छा इसके अंदर डाल दिया। या इसका मैं के अंदर ला रखी है।
ये मैंने इसलिए इसको, हाँ इसके अंदर हल्दी है, इसमें हल्दी है, ठंड से बचाने के लिए और इसको पूरा टेम्परेचर देने के लिए इसमें मैंने इसकी लंबी गांठ बनानी है।
ठंड का से आप ठंड हाँ। अच्छा। हाँ हाँ। ठीक है।
मेरा रिकॉर्ड है चौदह इंच लंबी गांठ का हल्दी का।
हाँ हाँ ठीक है।
इसमें मैंने डेढ़ फुट से ऊपर लेके जानी है इस बार।
ठीक है ठीक है।
डेढ़ डेढ़ फुट की गांठ भी बनी थी, परंतु मैं नहीं बेच सका उस टाइम में, क्योंकि अखबार में नहीं निकली थी।
अच्छा अच्छा।
अब तो मैं जैसे आप आगे पत्रकार आगे, जैसे टीवी मैं उनको कैसेट भेज सकता हूँ, भाई कैसेट के हिसाब से आप देख लो लंबा है नहीं है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
मैं आपको दिखाता हूँ, मैं दिखाता हूँ ये सौंठ के पौधे हैं जो मैं आपको ओरिजिनल सौंठ दिखाता हूँ।
हम्म
लोग कहते हैं अदरक से सौंठ बनती है, अदरक से सौंठ नहीं बनती, सौंठ का पौधा अलग होता है।
अच्छा।
और मैं आपको दिखाता हूँ, ये सूंघ का देखो, ये सौंठ की खुशबू है नहीं है भाई, तो भी देख कैमरा मानी सौंठ जैसी खुशबू है कि नहीं इसके अंदर।
हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल सौंठ किया है। हाँ।
हाँ, ये सौंठ का पौधा अलग होता है, अदरक से सौंठ कभी नहीं बनती।
हाँ। ठीक है जी बात।
तो इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जीवामृत।
हाँ। जीवा अमृत।
जीवामृत आओ आप अंदर,
वाह जी वाह। तरता जीवा अमृत दिखा दे भाई।
जिससे हमारी फसल सब्जी जो बढ़िया बनती है, अच्छी पैदावार बनती है, ये है जीवामृत।
हाँ। हाँ जीवा है। जीवा अमृत।
और इसको हम 200 लीटर का ड्राम लेते हैं, उसमें एक किलो गुड़, एक किलो बेसन और एक किलो बड़ या पीपल की मिट्टी, पीपल के नीचे की मिट्टी और 10 किलो देसी गाय का गोबर, 10 किलो इसमें पेशाब मिलाते हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
और मिला के इसको हम एक पंद्रह दिन सुबह शाम, सुबह शाम पंद्रह दिन तक ऐसे घोलते हैं हम इसको, ऐसे घुमाते हैं इसको।
हाँ। ठीक है।
और घुमा के पंद्रह दिन में तैयार हो जाएगा। इसका रंग अब तो काला काला गोबर जैसा दिखता है, फिर ये बिल्कुल साफ़ हो जाए, पीला रंग में आ जाएगा।
हाँ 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 हाँ। ठीक है।
और पीला रंग के बाद जब पीला रंग हो जाएगा इसके फिर हम इसको नाली लगा के, बारीक सी नाली देखते होंगे, हाँ ये नाली है बारीक सी, इस नाली को हम इसमें चला करके और दूसरी नाली है जिससे पानी देते हैं, हाँ उसके, हाँ जी उसके ऊपर रख देंगे।
हाँ ब्रेक सीनाले दिखा भाई। हाँ हाँ हाँ। हाँ। जिसका आप पानी दो समरसीबल वाली। हाँ।
उसके ऊपर रखने से अपना आप इसमें पानी जाता रहेगा, जितनी ज़रूरत है उतना पानी जाएगा, इतनी देर में क्यारी भर जाएगी, जितनी ज़रूरत है इतनी देर में भर जाती है क्यारी।
ठीक है। हाँ हाँ।
इसके बाद फिर हम इसके बाद मैं क्या दिखाता हूँ आपको, इसमें पहले हल्दी थी, इस क्यारी में ग्रीन हाउस में पहले हल्दी थी।
हाँ। हल्दी दिखा दे भाई करके पहले हल्दी थी।
हल्दी पाड़ के मैंने अट्ठाईस तारीख को इसमें मैंने हल्दी लगा करके ऊपर मटर लगा दिया।
अच्छा।
हल्दी क्यों लगाई? लोग मई में जाके लगाते हैं।
हाँ हाँ।
उसका कारण क्या है, अगर आप मई तक हल्दी को बाहर रखेंगे तो हल्दी की गांठ सूख जाती है, सूखी हुई गांठ पैदावार पूरी नहीं देगी।
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा ये इसका नीचा तो हल्दी है।
नीचे हल्दी है, ऊपर मटर है इसके।
अच्छा नीचा कितने फुट दूर है?
इससे छः चार पाँच इंच नीचे है, बस चार पाँच इंच नीचे है इस पर हल्दी है।
बस।
और साइड में मैं इसमें
साइड दिखा भाई क्या कर रहा है?
इस साइड में मैं खीरे लगाऊंगा और उस साइड में शिमला मिर्च लगा करके भी इसमें दो तीन फसल होंगी।
ठीक है। हाँ।
और इसी के ऊपर देखो आप, इस पे ये कितनी गोल गोल हुई पड़ी है या सारी मुड़ गई, क्योंकि इनको लंबी बनने का टाइम नहीं मिला, कहीं बेल अड़ गई, कहीं आगे घी अड़ गई, हाँ लटकन नहीं मिली।
ये घी है। हाँ हाँ हाँ। लटकन को नहीं पाई है।
जब लटकती तो सीधी होती है, बिना लटके फिर ये बांगी हो जाती हैं।
हाँ हाँ। बांगी हो जाती है।
हाँ जी।
वाह जी वाह क्या बात है।
और इसके बाद मैं आपको काली हल्दी दिखाऊंगा।
अच्छा काली हल्दी ठीक है।
हाँ जी, इसके बाद मैं आपको काली हल्दी दिखाऊंगा। और काली हल्दी कैंसर तक में काम आती है, कैंसर की दवाइयों में मिक्स होती है।
वाह जी वाह।
और डॉक्टरों का भी मेरे पास कई फ़ोन आए हैं, भाई आप काली हल्दी दे दो।
हम्म।
वो ऊपर से काली नहीं होती, उसकी काली हल्दी का उसकी काली हल्दी का ये पहचान है, जब वो उगेगी उसके पत्ते पे काली लकीर होती है और वो ब्राउन रंग की होती है।
ठीक है। हाँ। अच्छा। हाँ।
जब हम उसको तोड़ेंगे अंदर से पीली निकलेगी, बीच से सेंटर से पीली निकलेगी।
हाँ।
और वो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, यहाँ मैंने पेड़ा पाड़ के रखा था और मैं इसको दिखाता हूँ
वाह जी वाह। ला भाई काली हल्दी और देख लेता मैं आज।
आप। ये देखो, ये काली हल्दी देखो बीच में से कैसे निकली है, पीली पीली बीच में से पीली निकलती है।
बीच में तो पीली है यार। और फिर काली नाम क्या टिक रहा इसका?
काली इस, इस यही काली हल्दी, इसका पत्ता जो होता है इसके पत्ते के ऊपर काली लकीर होती है, इसलिए इसको काली कहते हैं।
अच्छा अच्छा।
और कई जगह व्यापारियों ने क्या काम किया, इसको चाय पत्ती उबाल कर इसको गांठ को छोड़ दिया, ऊपर से काली कर दी।
हाँ। हाँ।
ऐसे काली नहीं होती, काली कुदरती होती है, कुदरती होती है।
अच्छा। कुदरती होती है।
इसका नाम काली हल्दी है क्योंकि इसका पत्ता काला होता है।
काली हल्दी है। पत्ता काला होता है।
हाँ, काली करने से काली नहीं होती। ये देखो, ये अलग ही है, ये कैंसर तक में मसालों में बहुत महंगी है ये।
काली हाँ हाँ ठीक है अलग है।
दूसरी हल्दी तो आपको सौ रुपये मिल जाएगी, पीली तो ये आपको छः सौ रुपये किलो मिलेगी।
हाँ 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 हाँ। वाह जी वाह क्या बात है।
इसका इतनी इतना महंगी है ये।
हम्म। वाह जी वाह।
ये
और कुछ रह गया जो दर्शक?
हाँ, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं कहूँ था जड़ बना के हम चलाएंगे तो मोटी घिया हो गई, उसमें बीज भी ज़्यादा बनेगा और <clears throat> वो लंबाई बढ़ेगी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
इसके मैं और दिखाता हूँ, उसमें लंबाई बढ़ेगी, अगर सीधी बेल चढ़ाते हैं उसमें पतली रहेगी और मोटी नहीं होगी।
हाँ। ठीक है।
आओ दिखाऊँ मैं आपने वो।
हाँ हाँ। आजा भाई वो चीज़ और देख लिया अपन। पूरा पूरा एक्सपेरिमेंट उर तक करके चलेंगे पूरी पूरी किसानों के लिए यह बहुत ज़्यादा ही सहायक वीडियो होने वाली है भाई।
बैठ जा भाई बैठ जा।
ये ये पहाड़ी लहसुन है, इसमें बथुआ खड़े है। मेरे को कई लोग कह देते हैं भाई आप बथुआ को क्यों नहीं पाड़ते इसमें से।
हाँ हाँ।
बथुआ एक ऐसी दवाई है, इसकी चटनी बना लो, साग में मिला लो, ये कई बीमारियों को ख़त्म करती है, कई बीमारियों का ख़त्म करता है बथुआ खड़िया, जो हमारा दे, जंगली देसी बथुआ है ये, जो हमारी पहले फसलों में होता था।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। ठीक है। हाँ।
मैंने इसको पाड़ के फेंका नहीं, जब यूज हो जाएगा फिर इसको जड़ से निकाल देंगे, कुछ पौधे रख लेंगे बीज के लिए। आओ,
वाह जी वाह।
और ये भी सौंठ है, ये पौधा भी सौंठ का है।
हाँ हाँ।
और ये दिखाऊं मैं आपको, ये पौधा देखो, ये पौधा इसमें ड्राम में लगा रखा है मैंने, दिखता होगा आपको वैसे भाई घास है ये, ये घास नहीं है, ये है अजवाइन, ये जंगली अजवाइन है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 घास की तरह अच्छा क्या है यो? अच्छा अजवाइन खा खानी है क्या?
देखो खा के देख लो, हाँ पूरी पूरी खा जाओ तो ये अजवाइन है।
पूरी पूरी। या अजवाइन है भाई थोड़ी सी खाती ही तो है।
हाँ खट्टी तो अजवाइन होती है, खट्टी तो, तो अजवाइन है बिल्कुल है ना अजवाइन, ये जंगली अजवाइन है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल है। हाँ।
और इसका इस्तेमाल करते थे लोग हमारे पहले, अब आ गई हाइब्रिड अजवाइन, हाइब्रिडों में वो चीज़ नहीं है, जितना इसका पत्ता में ताकत है उसके बीज में भी ताकत नहीं है।
हाँ। बीज में भी ताकत नहीं है।
और इसके बाद दिखाता हूँ मैं आपको ये पपीता,
हाँ, क्या पपीता देख लो भाई।
ये ऊपरी पकता है, देखो आपके सामने ऊपर पकता है, जो पक गया हम तोड़ लेते हैं और जो नहीं पका वो पाँच सात दिन दस दिन के बाद पकता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
कई लोग इसको क्या करते हैं तोड़ करके <coughs> कई लोग इसको तोड़ करके अखबारों में बोचते हैं, और अखबार में बोचने के बाद जब इसको हवा नहीं लगती तो इसमें फफूंदी लग जाती है, और फफूंदी लगने से बीमार हो जाता है आदमी फफूंदी वाली चीज़ खाने से।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। बीमार हो बिल्कुल बिल्कुल।
इसके बाद आ जाओ आप,
हाँ, मूली भी बो रखी है।
ये मूली है, ये पीली गाजर और मूली है, इधर चने हैं, इधर ये है पनीरी है प्याज की, ये प्याज की प्याज की पनीरी है, ये लाल गाजर है, और यहाँ बोई थी मैंने पीली गाजर, वो दो बार बोई इसमें और बीज अच्छा नहीं मिला, क्योंकि हमारे यहाँ पीली गाजर का बीज नहीं बनता, वो जम्मू कश्मीर में बनता है या उधर ऊटी की साइड में इसका बीज बनता है, यहाँ बीज नहीं बनता।
ठीक है। वाह जी वाह। है। हम्म हम्म। हम्म हम्म,
अगर यहाँ इसका बीज बनता तो मैं इसका बीज बना लेता अपना, तो इसमें लॉस नहीं उठाना पड़ता।
ठीक है।
इसमें इस ओड़ी में इसमें नहीं जमी, हर साल जम जाती थी। बहुत महंगा बीज होता है, ये ग्राम इसका चालीस रुपये का बीज देते हैं, और ये यहाँ बीज नहीं बनता।
वाह जी वाह। हाँ हाँ।
इससे आगे फिर मैंने काली गाजर बो रखी है, ये काली गाजर है, और ये काली गाजर जिसके पेट में दर्द कोई तकलीफ़ होती है तो उसकी इसका जूस या इसकी सब्ज़ी खिलाओ, उसको दर्द नहीं रहेगा पेट में।
ठीक है। हाँ हाँ। हम्म।
ये ऐसे। इसके बाद इधर टमाटर हैं, और एक चीज़ दिखाऊं मैं आपको, मटर और चने के क्रॉस से हमारे यहाँ हरियाणा में मटर और चना होना हट गया था, मटर तो होता था, चना होना हट गया था, उसके क्रॉस से एक फसल बनाई है, उसको बोलते हैं बाखला।
हाँ। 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 हाँ हाँ।
ठीक है बात।
ये है, ये देखो यहाँ फूल आ रहा है, इस पर देखो आप, ये पौधे पे फूल आ रहा है, इसको बाकला बोलते हैं, कई जगह इसको काला चना बोलते हैं, परंतु काला चना नहीं होता है, ये बिल्कुल मटर जैसा रंग होता है इसका।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। ठीक है।
और इसकी सब्जी तब बनेगी जब हमारे हरियाणा में कहीं मटर नहीं मिलेगा, तब आता है ये।
मटर नहीं
और इसके बाद जो मैं दिखाना चाहता था आपको, भाई बेल, घिया की बेल जो सीधी चढ़ा दे, नीचे ज़मीन में ना घुमावे, तो वो पतली पतली रह जाती है घिया।
हाँ। बेल। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
इधर देखो आप, हाँ ये देखो, ये पतली पतली रहेगी, पतली रहेगी, इसलिए हाइट से चली जाती है, मोटाई तो नहीं है, बीज कम बनेगा इसमें, इसमें बीज कम बनेगा, उसमें बीज ज़्यादा बनेगा, उसमें सब्जी ज़्यादा बनेगी, अगर हम उसको तोड़ेंगे तो उसकी सब्जी ज़्यादा बनेगी, इसकी सब्जी कम बनेगी।
पतली की या हाँ हाँ। राइट तो इनकी उसको इतनी जा रही है। हाँ हाँ मतलब हाँ हाँ। बीज ज़्यादा बना ठीक है। हाँ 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 बिल्कुल।
ये है कि इसकी जड़ें नीचे पूरी होनी चाहिए, पूरी ज़मीन में फैल के जड़ें और फिर उसके ऊपर चढ़ाओ, इसका ये बेनिफिट है।
ठीक है। हाँ हाँ।
ये घिया के आपको तजर्बे दिखा दिए मैंने, बिल्कुल सीधी चढ़ा किया, जमते ही ऊपर चढ़ा दी, घिया ज़रूर लगी है, कम लगेंगी, कम लगी है, इतनी घिया नहीं लगती।
वाह जी वाह। कम लगी है बिल्कुल बिल्कुल। कम की लग रही है और आपने देख लिया होगा पूरा पूरा बगीचा है यू.
एक चीज़ और दिखाऊं मैं आपको, ये पौधा ग्रीन टी का है।
हाँ। ग्रीन टी
हाँ जी, ये ग्रीन टी का पौधा है, मैंने इसमें काट दी, मैं आपको दूंगा थोड़ी सी, आपको मैं इसका पत्ता दूँ, इसी के खुशबू देखिए आप, वो मैंने शिकार किया, ग्रीन टी है मेरे पास, आप इसको सूंघ कर देखो इसकी खुशबू कैसी है।
देख लो भाई ग्रीन टी देख लो भाई। हाँ। हाँ। हाँ हाँ। बहुत ज़बरदस्त बहुत ज़बरदस्त।
ये देखो सूंघ के आप, इसका क्या करते हैं जब, हाँ जी, तो इसकी आपने मैं ग्रीन टी दूंगा आपको, तो मैंने काट रखी है अभी एक हफ़्ता पहले काटी थी, वो आपका आपके घर के लिए भी दूंगा।
वाह जी वाह क्या बात है। भाई ग्रीन टी पी के चलना है फिर आज। हाँ हाँ। ठीक है। हाँ हाँ।
एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको, जैसे ये है शुगर का पौधा, ये ज़्यादा बढ़ गया था, मैंने काट दिया शुगर का, जिसको शुगर हो जाता है, इसके पत्ते काट करके सुखाएं या इसके पत्ते उबाल करके रस पिएं, ये भी वही चीज़ है, ये वही चीज़ है भाई, ये वही चीज़ है, शुगर का पौधा है, इसका नाम मुझे याद नहीं रहता है, कई बार अंग्रेज़ी के नाम नहीं याद रहते।
हम्म। ठीक है। शुगर का पौधा? अच्छा। हाँ। हाँ। ये भी वही चीज़ है दिखा दे भाई। हाँ। ठीक है। हाँ हाँ हाँ।
तो इसको या तो सुखा के इसका पाउडर बना लो, या इसको उबाल के इसका पानी पी लो, सीधे भी, सीधे भी ये बहुत कड़वा होता है, बहुत कड़वा होता है।
हाँ हाँ। पानी पी लो ठीक है। ठीक ठीक ठीक।
आप थोड़ा सा देखिए, जीभ पर लगा के देखो कितना कड़वा है ये, ये बहुत कड़वा, चबा के देखो थोड़ा सा, बहुत कड़वा होता है।
हाँ हाँ कड़वा बिल्कुल बिल्कुल कड़वा है।
ये शुगर को बिल्कुल कंट्रोल करता है।
अच्छा।
हाँ जी, आओ दिखाऊं मैं आपको एक चीज़ रहेगी जो मैं कहूँ था आपको, वो दूंगा मैं।
वाह जी वाह। और कुछ रह गया? हाँ।
एक चीज़ और दिखाता हूँ।
अच्छा।
हमारे किसान, हमारे किसान कब जागते हैं? जब हमको सब्जी की ज़रूरत है।
हाँ हाँ।
तो कैसे, जैसे घिया लगनी है वो फरवरी में लगाएंगे, मार्च निकल जाएगा, अप्रैल में आएगी घिया।
हाँ हाँ। ठीक है। हम्म।
अगर हमारा किसान नवंबर के लास्ट वीक में घिया लगा दे, दो चार पेड़ लगा दे और उसको ढक के ऊपर से छोड़ दे, वो फरवरी में ही उसकी सब्जी, सब्जी उसका घिया लगनी शुरू हो जाएंगी।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ हाँ। शुरू हो जाएगी।
ये मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने, मैंने यहाँ घिया लगा रखी है, ये पेड़ उग रहे हैं, देखो आपके सामने उग रहे हैं ना।
दिखा हुआ एग्जाम्पल देख लो भाई आप। हाँ। बिल्कुल उग रहे हैं हाँ बिल्कुल उग रहे हैं।
तो ये जब तक मैं नहीं उठाऊंगा ये नीचे रहेंगे।
हाँ।
जिस दिन सर्दी ख़त्म होगी, फरवरी स्टार्ट होगी, मैं इसके ऊपर से तरपाल उठा दूंगा और उठाने के बाद फिर एकदम इस पर दस दिन के अंदर अंदर इस पर घिया लग जाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ।
मैं किसानों के कहता हूँ भी ऐसे काम करो जिससे तुम्हारा पैसा बचे और सब्जी ताज़ी खाए, जहर से बचे, जहर मुक्त सब्जी खाएं।
हाँ हाँ। हाँ। जहर मुक्त सब्जी।
हाँ जी, ये टमाटर हैं आपके सामने, ये <clears throat> बिल्कुल सारे ऑर्गेनिक हैं। हाँ जी, ये धनिया है। तो
वाह जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका था वो भी।
धन्यवाद जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
तो भाई वीडियो कैसी लगी है और यह खास कर वीडियो किसान भाई द्वारा जरूर पहुंचा दियो। जय जवान जय किसान।
एक मिनट में आपको।